News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.
नमस्कार, Vindhya Times में आपका स्वागत है। प्रदेश के दिन भर की चार बड़ी खबरों के साथ आपके बीच हाजिर हुए हैं। Madhya Pradesh में बुधवार को जनपद पंचायत अध्यक्ष और उपाध्यक्षों के पहले चरण की चुनावी प्रक्रिया पूरी हुई। इस दौरान कई जगहों पर जमकर बवाल हुआ। उज्जैन में अध्यक्ष पद पर कांग्रेस का कब्जा होने के बाद गुस्साए भाजपाइयों ने जनपद में घुसकर जमकर तोड़फोड़ की। उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव ने एसडीएम को खरी खोटी सुनाते हुए आग लग जाने तक की धमकी दे डाली। मंत्री धरने पर भी बैठे। उधर बड़वानी के सेंधवा में कांग्रेस और बीजेपी समर्थकों के बीच इस कदर कदर मची कि पुलिस को हल्का बल प्रयोग करना पड़ा। सागर के रहली में भी हंगामे के बाद पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। दतिया में वार्ड क्रमांक तीन नया खेड़ा से नवनिर्वाचित सदस्य गिरधर लोधी की डबरा में हार्ट अटैक से मौत हो गई। दमोह जेल में बंद हत्या के आरोपी जिला पंचायत अध्यक्ष शिवचरण पटेल के बेटे इंद्रपाल पटेल हटा जनपद अध्यक्ष निर्वाचित हो गए। जेल से अध्यक्षी चलेगी जेल में। आगर मालवा में कांग्रेस और भाजपा के वोट बराबर होने पर एक बच्चे ने पर्ची निकालकर अध्यक्ष का चुनाव किया। इंदौर उज्जैन में प्रॉक्सी वोट डालने को लेकर विवाद हुआ। पूरे प्रदेश में यही स्थिति रही, खींचतान रही। और बड़ी बात यह है कि जिस तरह से ये निर्वाचन हो रहा है, तमाम आरोप प्रत्यारोप के भी दौर चल रहे हैं। 2023 में विधानसभा चुनाव है और विधानसभा चुनाव के ठीक पहले जिले में ये जो गांव की सरकार है ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। क्या परिस्थितियां होंगी, कितनी सीटें निकल कर आएंगी, दावे सबके अलग अलग हैं। कई जगह तो ऐसा हुआ कि सोशल मीडिया में पोस्ट किया गया ऑफिशियल अकाउंट से बीजेपी के और वो कांग्रेस का पोस्ट था, तो ये भी मसला सामने है। खैर, तस्वीरें साफ हो जाएंगी, जिला पंचायत अध्यक्ष की भी तस्वीरें साफ हो जाएंगी, लेकिन प्रशासन पर विपक्ष यानी कांग्रेस आरोप लगा रहा है। दूसरी खबर की बात करते हैं। भोपाल में पुलिस मुख्यालय के पास जिंसी चौराहे पर एक युवक नग्न होकर टावर पर चढ़ गया। उसे एक हाथ से लटकता देख लोगों की भीड़ जमा हो गई। वहां ट्रैफिक जाम के हालात बन गए। सूचना मिलते ही जहांगीराबाद पुलिस भी मौके पर पहुंची। ट्रैफिक नियंत्रण करने और युवक को नीचे उतारने के लिए पुलिस को काफी मशक्कत करनी पड़ी। टीआई जहांगीर जहांगीराबाद वीरेंद्र कुमार ने बताया कि युवक के बारे में जानकारी ली जा रही है, उसे टावर से उतारने का प्रयास किया गया। अभी तक वो ठीक है, कुछ बोल नहीं पा रहा है, उसकी कोई डिमांड समझ में नहीं आ रही थी। ट्रैफिक जाम के हालात बन गए थे। पुलिस ने किसी तरह से तमाम चीज़ों पर नियंत्रण किया। तीसरी खबर की ओर बढ़ रहे हैं। कोरोना छप्पन दिन में पंद्रह मौतें Madhya Pradesh में हो गई हैं। सत्ताईस साल की महिला की मौत हुई है। भोपाल में भी एक डेथ हुई है। दोनों मौतों को दो और पाँच दिन बाद रिकॉर्ड में लिया गया। एक सौ सैंतालीस दिन बाद एक दिन में दो संक्रमित मरीजों की मौत दर्ज की गई। इसके पहले एक मार्च और दो एक मार्च को दो मौतें दर्ज की गई थी। रिकॉर्ड देखें तो Madhya Pradesh में छप्पन दिन में पंद्रह संक्रमित दम तोड़ चुके हैं। अप्रैल और मई में सिर्फ एक एक मरीज की मौत हुई थी, लेकिन जून में नौ संक्रमितों ने दम तोड़ा। इस महीने अब तक छह मौतें रिकॉर्ड हो चुकी हैं। प्रदेश में 24 घंटे में दो सौ अड़तालीस नए संक्रमित मिले हैं।
वैक्सीन का एक एक भी डोज नहीं लगवाया था जिनकी मौत हुई है। देखिए, बड़ा मसला यही है, आपसे सरकार, प्रशासन, आमजन, विज्ञापन, तमाम लोग यही अपील करते हैं वैक्सीनेशन कराएं, और ये वैक्सीन का एक भी डोज नहीं लगवाया था जिनकी मौत हुई है। और ये भोपाल में अंसल लेक व्यू में रहने वाले 75 साल के बुजुर्ग पिछले कई साल से गंभीर बीमारियों से के शिकार थे। परिजनों के मुताबिक उन्हें लंग्स की प्रॉब्लम थी, एक किडनी के सपोर्ट पर वे कई सालों से थे। कोरोना की तीसरी लहर में संक्रमण से सुरक्षित रहे। उनकी पत्नी को कोरोना हुआ, उसके बाद रिपोर्ट उनकी भी पॉजिटिव आई, आईसीयू में रहे और उसके बाद इक्कीस जुलाई को उनकी डेथ हो गई। बूस्टर डोज लगवा लगवाना बेहद ज़रूरी है, आप भी इस गंभीरता को समझें। आखिरी खबर की बात कर रहे हैं, पांच जनपदों में तीन पर बीजेपी का कब्जा। रीवा जिले की मऊगंज, रायपुर, करचुलियान और रीवा जनपद में बीजेपी का कब्जा। वहीं कांग्रेस के खाते में दो सीटें नई गढ़ी और हनुमना गई हैं। कुल मिलाकर जिले की स्थिति जो पांच जनपदों की है वो आज साफ हो गई। पांच ब्लॉकों के अध्यक्ष घोषित कर दिए गए, जिसमें तीन में बीजेपी, दो में कांग्रेस का कब्जा हुआ। आगे आने वाले समय में तमाम परिणाम आ जाएंगे, जनपदों के भी, जिला पंचायतों के भी और निगम और नगर परिषद की भी सरकार गठन की प्रक्रिया लगभग पूरी कर ली जाएगी। अब देखना है अगले एक साल बहुत महत्वपूर्ण होगा और उतने ही दिलचस्प होंगे, क्योंकि 2023 में Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव है। तो ये थी प्रदेश के दिन भर की चार बड़ी खबरें। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए VINDHYA TIMES के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.